हेलो फ्रेंड्स, vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके माध्यम से मैंने बताया था कि मैं आप लोगों के ये यहाँ पे टॉप हंड्रेड करके यहाँ पर सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें देखिए टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस किन किन चीज़ों के होंगे ये भी मैं फिर से आपको बता दूँ। हिस्ट्री में देखिए दो पार्ट कर, तीन पार्ट कर दिए गए हैं, ठीक है। एक है आपका एंशिएंट हिस्ट्री, जो कि ये आज की वीडियो है, ठीक है, इसमें सौ क्वेश्चन है पूरे पूरे, ठीक है, एंशिएंट हिस्ट्री है। इसके अलावा मिडिवल के सौ क्वेश्चन होंगे और इंडियन नेशनल मूवमेंट के सौ क्वेश्चन होंगे। तीन ये वीडियो हो गई। इसके अलावा साइंस के सौ क्वेश्चन होंगे। पूरी किताब का निचोड़ है और इसमें जो बुक्स यूज की गई हैं वो तीन की गई हैं, घटना चक्र, ल्यूसेंट और प्लस जो आपकी महेश वर्णवाल वाली जो एनसीईआरटी सार संग्रह है, ठीक है। तीनों बुक्स का यहाँ पर निचोड़ है एक तरीके से, और ये इसलिए है क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो लोग कहीं जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट कर रहे हैं, या फिर जो घर में जिन मतलब हाउस वाइफ्स हैं उनको काफ़ी दिक्कत हो रही है। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी तैयारी अभी अच्छे से नहीं है, ठीक है। तो मेरी तरफ से ये कोशिश की गई है कि इस तरीके से सौ क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे जो एक तरीके से निचोड़ है और एक एक्सपेक्टेड सोचा जा रहा है कि ये क्वेश्चन आपके फंस जाएं, इस तरीके से इसको बनाया है, ठीक है। तो इसमें आपके हिस्ट्री के तीन पार्ट हो जाएंगे, भूगोल हो जाएगी, इतिहास हो जाए, सॉरी भूगोल हो जाएगी और जो पॉलिटी है आपकी वो हो जाएगी। इसके अलावा आपका जो पर्यावरण के सौ क्वेश्चन हो जाएंगे, साइंस के सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। तो इस तरीके से टोटल सेवन टॉप हंड्रेड की जो सेवन वीडियोस आपको दे दी जाएंगी, ठीक है। ये वीडियो आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। इसके अलावा देखिए जैसा भी रिस्पांस होगा उसी हिसाब से आगे चीज़ें की जाएंगी, ठीक है। और जो दूसरी वीडियो होगी इसकी वो आपको परसों मिलेगी, ठीक है, एक दिन छोड़ के एक दिन, क्योंकि इसको देखिए जो टॉप हंड्रेड होता है उसको सोचना भी पड़ता है कि कौन सा क्वेश्चन किस टाइप से आ सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से एक, एक दिन छोड़ के, मतलब ये समझ लीजिए आपको दस अक्टूबर से पहले मुझे, मुझे वो सातों जो क्लासेज हैं आपकी वो कंप्लीट करवानी है, ठीक है। ये है वन लाइनर क्वेश्चंस, ठीक है, ये वन लाइनर क्वेश्चन है। और फिर मैं कोशिश करूंगा कि 10 अक्टूबर के बाद जो 16 तारीख थे, 10 से 16 तक, उसके बीच में टॉप सेव, टॉप हंड्रेड के सेवन मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस करवा दिए जाएं, जो कि इन क्वेश्चन से भिन्न हो, ठीक है, क्योंकि समय कम है इसलिए अभी इनको कर लीजिए और फिर टॉप हंड्रेड कोशिश करूंगा कि आगे उसके लिए पेपर से पहले आपके एमसीक्यू करवा दिए जाए, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आप लोगों से मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आप लोग कॉपी पेन प्लीज़ लेके बैठा करिए, ये ऐसी कोई बात नहीं है। आप लोग देखिए कॉपी पेन लेने का मतलब क्या है, आप लोग आ, सब लोग बीटीसी बीएड किए हैं तो आप लोगों ने साइकोलॉजी में खूब पढ़ा है कि आप देखिए जब वीडियो को देखते हैं, ठीक है, पढ़ते समय सिर्फ क्या होता है, पढ़ते हैं और पढ़ते हैं, सिर्फ दिमाग का ही यूज होता है। ऐसे क्या होता है, आप आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं और जब लिखते हैं तो दिमाग का यूज, तो तीनों चीज़ें यहाँ पे होती हैं। अगर ये वीडियो 20 मिनट की होगी तो मुश्किल से आपको भी 20 से 22 मिनट ही लगेंगे। और जो नोट्स ऐसे बनाया करिए वो एक ऐसे बनाया करिए जो सिर्फ आपको समझ में आए, कोई राइटिंग की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले कॉपी पेन उठाइए, पॉज करके वीडियो, और फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बीस मिनट, बीस से पच्चीस मिनट में आपके सौ क्वेश्चन कहने के लिए है, वन लाइनर क्वेश्चन है और सब ही बहुत महत्वपूर्ण है। आप लोग देख के खुद ही वीडियो के लास्ट में जरूर बताइएगा क्योंकि पहली वीडियो है, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अच्छी लगेगी, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल निचोड़ है टॉप हंड्रेड का, ठीक है। तो ये है प्राचीन भारत, ठीक है। इसके बाद आएगी मध्यकालीन भारत, ठीक है। तो आज सिर्फ प्राचीन भारत के 100 क्वेश्चन, कहने के लिए 100 क्वेश्चन है, लेकिन लगभग पूरा किताब यहाँ पे, ठीक है। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? उत्तर है हेरोडोटस को, ठीक है। यहाँ पर कोई स्कोर आपका नहीं पता करना क्योंकि वन लाइनर क्वेश्चन है, सिर्फ आपका जो क्वेश्चन आपको आता नहीं वही आपको सिखाना है, ठीक है। जब एमसीक्यू की बात होगी तब उसमें मैं पूछूंगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है। तो इतिहास का फादर ऑफ हिस्ट्री किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु पुराण में किस वंश का उल्लेख मिलता है? ठीक है, वायु पुराण में किस वंश का मिलता है? गुप्त वंश का, गुप्त वंश का मिलता है वायु पुराण में। और यहाँ पे देखिए मत्स्य पुराण, ठीक है, मत्स्य पुराण में आंध्र सातवाहन, जो सातवाहन वंश है उसमें जो आंध्र वाला जो पार्ट है, ठीक है, आंध्र सातवाहन, वो मत्स्य पुराण में, और जो विष्णु पुराण है उसमें मौर्य वंश का यहाँ पर उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो ये तीनों चीजें यहाँ पर हो गई, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर क्या है? कल्प सूत्र से। किससे प्राप्त होता है? कल्प सूत्र से। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम भारत का नामोल्लेख किस अभिलेख से प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था हाथी गुम्फा अभिलेख से। सर्वप्रथम भारत का जो नामोल्लेख हुआ था वो किस अभिलेख से हुआ था? हाथी गुम्फा अभिलेख से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरोष्टी लिपि लिखी जाती है, तो ये दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती है, ठीक है, दाएं से बाएं की ओर, मतलब जो जैसे हम लोग लिखते हैं, हम लोग जो हिंदी इंग्लिश लिखते हैं वो बाएं से दाएं की ओर लिखते हैं, लेकिन इस ये लिखी जाती है दाएं से बाएं की ओर, ठीक है, खरोष्टी लिपि। नेक्स्ट है, शुंग काल का मानक ग्रंथ किसे कहा जाता है? देखिए लाइन से चीजें चल रही हैं तो इसको एक एक क्वेश्चन आप लोग समझिएगा। शुंग काल का मानक ग्रंथ किसे कहा जाता है? मनुस्मृति को, मनुस्मृति को ही कहा जाता है। और पतंजलि का जो महाभाष्य है वो कहाँ? शुंग वंश से संबंधित है। अब एक चीज यहाँ पे समझिए, जब पतंजलि का महाभाष्य है वो शुंग वंश से संबंधित है, तो पतंजलि जो है वो भी शुंग वंश के ही समकालीन होंगे, ठीक है। ये चीज क्लियर हो गई। ये क्वेश्चन आता भी है कि पतंजलि, महर्षि पतंजलि जो योग के प्रवर्तक हैं वो किस काल से संबंधित है, तो वो शुंग वंश से संबंधित है। नेक्स्ट है, शुंग काल के समय से उसके समकालीन है। स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी किस ग्रंथ में कहा गया? उत्तर है शतपथ ब्राह्मण। ये क्वेश्चन आप यहाँ देख के जिसने लूसेंट पढ़ी होगी उसको भी याद होगा, महेश वर्णवाल पढ़ी होगी उसमें भी आपको मिल जाएगा, और जो घटना चक्र है उसमें भी आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है, शतपथ ब्राह्मण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुते हुए खेत के साक्ष्य किस पुरातत्विक स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए कालीबंगा, जो कि वर्तमान में राजस्थान में है, ठीक है, कालीबंगा से प्राप्त हुए जुते हुए खेत के साक्ष्य, ठीक। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो ये उत्तर में है तांबा। सबसे पहले धातु जो थी वो थी तांबा, और प्रथम पालसू, पालतू पशु जो था वो था कुत्ता, और जो सबसे पहले जो अनाज यूज किया गया था वो था जौ, ठीक है, वो क्या था? जौ था, ठीक है। सबसे पहले प्रयोग की जाने वाली धातु तांबा, और पशु कुत्ता, और जो अनाज था वो है जौ, ठीक। नेक्स्ट है, भारतीय पुरातत्व का जनक, फादर ऑफ इंडियन एक्रोलॉजी, ठीक है, आर्कियोलॉजी, ठीक है, किसे कहा जाता है? उत्तर अलेक्जेंडर कनिंघम को। भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंघम को यहाँ पे कहा जाता है। नेक्स्ट है, माइक्रोलिथिक औजार संबंधित हैं। तो माइक्रोलिथिक औजार जो है वो संबंधित है मध्य पाषाण काल से, और मध्य पाषाण काल में ही पशुपालन का प्रारंभ हुआ था, ठीक है, मध्य पाषाण काल में ही पशुपालन का प्रारंभ भी हुआ था, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है, पशुपालन का प्रारंभ किस काल में हुआ था? तो मध्य पाषाण काल में। अग्नि का उपयोग करना मानव ने किस काल में सीखा था? तो अग्नि का जो उपयोग करना मानव ने सीखा था वो नवपाषाण काल में सीखा था, और इसके अलावा जो आग की खोज है वो पुरापाषाण काल में, और पहिए का आविष्कार भी आपका नवपाषाण काल में, ठीक। तो अग्नि का उपयोग करना मानव ने, देखिए एक दो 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 क्वेश्चन है यहाँ पर, समझिएगा। अग्नि का उपयोग करना नवपाषाण काल में सीखा था, जबकि आग की खोज पुरापाषाण काल में ही हो गई थी, ठीक है। इस चीज पे काफी लोग डाउट रहता है, ठीक है। आग की खोज पुरापाषाण काल और जबकि उपयोग नवपाषाण काल, और पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में। नेक्स्ट है, भारत में जीवाश्म का एकमात्र प्रमाण कहाँ मिलता है? उत्तर है शिवालिक की पहाड़ियों से, ठीक है, जीवाश्म का एकमात्र प्रमाण। नेक्स्ट है, प्राचीनतम स्थायी जीवन के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए मेहरगढ़ से। और मेहरगढ़ से ही क्या क्या प्राप्त हुआ आपका? कपास, कृषि, कच्ची ईंटों के आयताकार मकान, मतलब कृषि के भी साक्ष्य आपको मेहरगढ़ से मिल जाएंगे, कपास के भी वहां से मिल जाएंगे, और कच्ची ईंटों के आयताकार मकान भी, ठीक है, इसके भी। हड़प्पा सभ्यता की लिपि किस प्रकार की थी? तो ये भावचित्रात्मक थी, ठीक है, भावचित्रात्मक थी, ठीक है। अब इसमें कुछ क्वेश्चन लोग सोच रहे होंगे इसमें ये तो पूछे ही नहीं, हड़प्पा की खोज किसने की और मोहनजोदड़ो की किसने की, तो ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ये लगभग सबको आते ही होंगे, और नहीं आते होंगे तो जो अभी तक मैं टॉप फोर्टी चला रहा था उसमें ये सब आ चुका है पहले, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादातर वही चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक। आगे देखिए, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ये है मृतकों का टीला, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा। हड़प्पा की समकालीन सभ्यता रंगपुर कहाँ स्थित है? तो जो रंगपुर है वो है सौराष्ट्र में, ठीक है, गुजरात में आपका सौराष्ट्र का है, गुजरात में। नेक्स्ट है, आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप क्या है? तो आधुनिक जो देवनागरी लिपि है उसका जो प्राचीन रूप है वो है ब्राह्मी लिपि। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा सभ्यता की पुरातत्विक खुदाई किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी सर जॉन मार्शल द्वारा। सर जॉन मार्शल के द्वारा मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सभ्यता की जो पुरातत्विक खुदाई है, खुदाई इनके द्वारा की गई थी, ठीक है। ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त व मंडल हैं? तो ऋग्वेद में कुल सूक्त कितने हैं? दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। और देखिए ऋग्वेद, ऋग्वेद नवे मंडल में क्या है? ऋग्वेद के नवे मंडल में सोम देवता का उल्लेख मिलता है, गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र का उल्लेख तीसरे मंडल में मिलेगा, और वर्ण व्यवस्था मतलब वर्ण व्यवस्था मतलब ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ठीक है, ये जो वर्ण व्यवस्था है ये आपको ऋग्वेद के दसवें मंडल में मिल जाएगी, ठीक है। ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें एक एक चीज आपको पता होनी चाहिए। सोम देवता का भी पता होना चाहिए, गायत्री मंत्र भी पता होना चाहिए, और वर्ण व्यवस्था भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, वेद त्रयी नाम किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो वेद त्रयी, वेद मतलब वेद, त्रयी मतलब तीन, तीन वेद, तीन वेद कौन कौन से होंगे? यजुर, ऋग्वेद, सामवेद और यथुर्-, यजुर्वेद, ठीक है। जो लास्ट में अथर्ववेद चौथा होता है उसको छोड़ दीजिए, बाकी तीनों को मिला के वेद त्रयी कहा जाता है।
नेक्स्ट है, किस वेद में जादुई मा-, माया तथा वशीकरण का वर्णन है? उत्तर अथर्ववेद। और यज्ञ संबंधी जो विधि विधान है वो है यजुर्वेद में, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको मैंने एक्सप्लेनेशन में कर दिया, ठीक। यज्ञ संबंधी विधि विधान यजुर्वेद में आपको मिल जाएगा। धौलावीरा नामक पुरातात्विक स्थल किस राज्य में स्थित है? तो धौलावीरा आपका गुजरात में स्थित है और लोथल जो है वो भी गुजरात में है। राखीगढ़ी आपका हरियाणा में है, कालीबंगा राजस्थान में है, आलमगीरपुर मेरठ उत्तर प्रदेश और बनावली आपका हरियाणा में, ठीक है। ये आपको सारे पता होने चाहिए। इसमें से एक क्वेश्चन आ ही जाता है लगभग, ये मान के चलिए आप लोग एक क्वेश्चन। और आलमगीरपुर खासकर आप याद करिए क्योंकि यूपी का पूछ सकते हैं, ठीक है। नचिकेता तथा यम का संवाद किस उपनिषद में है? कठोपनिषद में, ठीक है। इसमें ये क्वेश्चंस ऐसे हैं क्योंकि ये प्राचीन भारत का इतिहास है, अभी इसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सब इसी टाइप में मिलेगा। अभी आपको बौद्ध और जैन और वो उसके आगे की चीजें जो चीजें हैं वो सभी मिल जाएंगी प्राइम, ठीक है। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? तो उत्तर है सिंधु नदी। सबसे ज्यादा वर्णन जिस आरंभिक वैदिक साहित्य में सबसे ज्यादा जिस नदी का वर्णन हुआ है वो है सिंधु, और सबसे ज्यादा जो पवित्र नदी है वो है सरस्वती। नेक्स्ट है, ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना किस अभिलेख से प्राप्त होती है? बोगाज कोई अभिलेख, ठीक है। ईरान से भारत में आने की जो सूचना है वो बोगाज कोई अभिलेख से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, वैदिक काल में द्विज श्रेणी में कौन-कौन शामिल थे? तो द्विज श्रेणी में जो थे वो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य थे, मतलब शूद्र को छोड़ के द्विज श्रेणी में ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध दशराज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? तो ये परुष्णी नदी, जिसका जो वर्तमान में रावी नदी के नाम से जानी जाती है, तो आपको ये पता होना चाहिए रावी नदी का पुराना नाम परुष्णी, ठीक है। नेक्स्ट है, वैदिक काल में लंबे समय तक अविवाहित रहने वाली कन्या को क्या कहा जाता था? ठीक है, जो लंबे समय तक अविवाहित रहती थी उसको अमाजू कहा जाता था। असतो मा सदगमय कहाँ से लिया गया? तो असतो मा सदगमय वो बृहदारण्यक उपनिषद से लिया गया है। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद और याज्ञवल्क्य गार्गी का जो संवाद है वो भी बृहदारण्यक उपनिषद, उपनिषद होगा, उपनिषद हो गया, ठीक है। यहाँ पे दा होगा यहाँ पे लास्ट में, ठीक। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में उल्लिखित यव शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया? तो यव का जो अर्थ होता है वो होता है जौ, ठीक है। यव का जो अर्थ होता है वो होता है जौ। नेक्स्ट है, अनेकांतवाद किस धर्म का मूल सिद्धांत एवं दर्शन है? तो अनेकांतवाद जैन धर्म का मूल सिद्धांत एवं दर्शन है। संस्थापक कौन है? ऋषभदेव। और चौबीसवें जो तीर्थंकर थे वो है स्वामी महावीर स्वामी, ठीक है, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव। और जो चौबीसवें तीर्थंकर मतलब लास्ट जो है वो है महावीर स्वामी। नेक्स्ट है, श्रवण बेलगोला के पास स्थित गोमतेश्वर की मूर्ति की स्थापना किसने की? तो उत्तर है गंग वंश के राजा राजमल चतुर्थ के मंत्री व सेनापति चामुंड राय ने, ठीक है।
किस वंश के? गंग वंश के राजा ने। और उनके सेनापति जो थे चामुंड राय, चामुंड राय ने श्रवण बेलगोला के पास स्थित गोमतेश्वर की जो मूर्ति है उसका करवाया था। और यहाँ प्रत्येक बारह वर्ष के बाद महामस्तकाभिषेक महामस्तकाभिषेक नामक उत्सव मनाया जाता है, ठीक है। ये इसको काफी लोग उससे जोड़ देते हैं, ठीक है, जैसे महाभिनिष्क्रमण वगैरह जो बुद्ध बुद्ध बौद्ध साहित्य में या बौद्ध धर्म से संबंधित है उससे जोड़ देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये गोमतेश्वर की मूर्ति की स्थापना जहाँ की गई है वहाँ मतलब प्रत्येक बारह वर्ष के बाद मस्तक महामस्तकाभिषेक नामक उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो ये थे मक्खली मक्खली गोसाल। नेक्स्ट है, पार्श्वनाथ से संबद्ध होने के कारण कौन सा स्थल जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? तो उत्तर है समेत शिखर। नेक्स्ट है, यापनीय किसका संप्रदाय था? तो उत्तर है जैन धर्म का, और अणुव्रत का सिद्धांत जो है वो भी आपका जैन धर्म में ही मिलेगा। नेक्स्ट है, जैन धर्म में श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो जैन धर्म में जो श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे वो थे स्थूलभद्र। प्रथम जैन संगीति जब हुई थी वो थी तीन सौ ईस्वी में पाटलिपुत्र बिहार में, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष थे वो थे स्थूल स्थूलभद्र, ठीक है। और द्वितीय जैन संगीति 512 ईस्वी ये बल्लभी गुजरात में हुई थी, और क्षमा श्रवण जो थे वो इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। दोनों जैन संगीति आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में स्थित कौन सा स्थान जैन तथा बौद्ध दोनों धर्मों के लिए प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है? तो यह है कौशाम्बी, ठीक है। यहाँ जो ये जो कौशाम्बी है ये दोनों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जैन धर्म ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता कौन है? तो ये है भद्र भद्रबाहु, ठीक है, भद्रबाहु। नेक्स्ट है, महाभिनिष्क्रमण से क्या तात्पर्य है? उत्तर है बुद्ध के महात्मा गृहत्याग की घटना। महापरिनि महापरिनिर्वाण का मतलब होता है मृत्यु, ठीक है। बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी या फिर उसको निर्वाण कह सकते हैं, उसको महापरिनिर्वाण कहा जाता है। और महाभिनिष्क्रमण का मतलब बुद्ध के गृह त्याग की घटना। नेक्स्ट है, बौद्धों की रामायण के रूप में प्रचलित बुद्ध चरित्र के रचनाकार हैं, तो इसके हैं अश्वघोष। नेक्स्ट है, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति महात्मा बुद्ध द्वारा कहाँ दी गई थी? कहाँ पर दी गई थी? स्त्रियों को प्रवेश दी गई थी, ठीक है, भिक्षुणी संघ में। तो यह वैशाली में दी गई थी। कहाँ? वैशाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक का कौन सा अभिलेख यह पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो यह है रुम्मिनदेई स्तंभ अभिलेख, ठीक है। इसमें पता चलता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे ऊंचा विश्व शांति स्तूप कहाँ स्थित है? तो ये है आपका राजगीर बिहार में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, एशिया के ज्योतिपुंज मतलब लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है महात्मा बुद्ध को, गौतम बुद्ध को द लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध संघ में प्रवेश करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जो प्रथम महिला थी वो थी प्रजापति गौतमी। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ कहाँ स्थित है? तो ये है सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट, मेगस्थनीज ने भगवान शिव को कौन सी संज्ञा दी थी? मेगस्थनीज ने भगवान शिव को कौन सी संज्ञा दी थी? डायोनिसस, ठीक है। और कृष्ण को जो थी, कृष्ण को जो संज्ञा दी थी वो हेराक्लीज दी थी, हेराक्लीज।
दक्षिण भारत में शैव आंदोलन में किसकी प्रमुख भूमिका थी? तो उत्तर है अब यहाँ पर देखिए भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन आ गए हैं, ठीक है। दक्षिण भारत में शैव आंदोलन किसकी प्रमुख भूमिका थी? उत्तर थी नैरा, नयनार संतों की। नयनार संतों की कुल संख्या कितनी थी? तिरसठ। ये भी क्वेश्चन काफी पूछा जाता है। वैष्णव मत का विस्तार अलवार संतों ने किया था, अलवार संतों ने किया था। वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार ऋषि मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया, तो ये जो स्थान है वो है नैमिषारण्य, जो कि सीतापुर में पड़ता है, ठीक है, लखनऊ से थोड़ी दूर पे है, दू, दूसरा डिस्ट्रिक्ट है सीतापुर, ठीक है। नेक्स्ट है मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो मगध साम्राज्य का जो वास्तविक संस्थापक था वो था बिंबिसार। प्रसिद्ध वैद्य जो जीवक थे वो बिंबिकार, बिंबिसार के समकालीन थे, ठीक है। नेक्स्ट है प्राचीन स्थान श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? तो उत्तर अर्धचंद्राकार। जैसे नगर विन्यास मतलब उसका जो बनावट है, नक्शा अगर देखेंगे तो वो इस तरीके का हो, अर्धचंद्राकार, आधा चंद्रमा, ठीक है। जैसे सॉरी, अगर इस तरीके से चंद्रमा पूरा गोल होता है तो वो ऐसे होगा, ठीक है, आधा होगा, ठीक, इस तरीके से होगा, ठीक। श्रावस्ती का जो नगर विन्यास है वो अर्धचंद्राकार। नेक्स्ट है उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका था, ठीक है, एक्सप्लेनेशन में रख दिया। नेक्स्ट है पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम किस शासक ने अपनी राजधानी बनाया था? तो उत्तर है उदयन ने, उदयन ने, ठीक। नेक्स्ट है सिकंदर द्वारा पोरस की सेनाओं के मध्य किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? तो ये हुआ था झेलम की नदी के बीच में, मतलब के पास यहाँ पर कि सेनाओं के मध्य किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? तो हुआ था झेलम नदी के तट पर। और सिकंदर की जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी बेबीलोन में, ठीक है। नेक्स्ट है किस शासक को परशुराम का दूसरा अवतार कहा जाता है? तो महापद्मनंद, ठीक है, नंद वंश का शासक महापद्मनंद जो है इसको परशुराम का दूसरा अवतार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंड्रो कोट्स नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? उत्तर है विलियम जोन्स ने। और अमित्रघात कहा जाता है बिंदुसार को, और देवानप्रिय इसको अशोक को कहा, या फिर ठीक है, प्रियदर्शी भी कहा जाता है, प्रियदर्शी भी अशोक को कहा जाता है, देवानप्रिय भी अशोक को कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर की भेंट का उल्लेख किसने किया है? ये किया है जस्टिन ने, जस्टिन ने किया है। नेक्स्ट है कुम कुम्हरार, कुम्हरार या कुम्रहार, ठीक, नामक स्थल से किस प्राचीन नगर के अवशेष प्राप्त हुए? तो ये प्राप्त हुए हैं पाटलिपुत्र से। पाटलिपुत्र के जो अवशेष हैं वो कुम्हरार या कुम्हरार नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है या किस अभिलेख से प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव पश्चिमी भारत पर था? तो ये है रुद्रादामन का जूनागढ़ अभिलेख। नेक्स्ट है अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? तो जो उनके शिलालेखों में थी वो थी प्राकृत में। और सम्राट अशोक का एक जो शिलालेख है वो शहबाजगढ़ी में है। शहबाजगढ़ी कहाँ है? पाकिस्तान में, ठीक है। और सारनाथ स्तंभ ये भी अशोक ने बनवाया था। सारनाथ स्तंभ जो आपका है वो किसने बनवाया था? सम्राट अशोक ने। नेक्स्ट है वह कौन सा स्तंभ है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया? तो ये है आपका भाब्रू स्तंभ जो कि वर्तमान में राजस्थान में है। गुर्जरा लघु शिलालेख ये कहाँ है? दतिया मध्य प्रदेश में। अक्सर ये पूछा जाता है गुर्जरा का जो लघु शिलालेख है वो कहाँ है? तो ये है दतिया मध्य प्रदेश में।
चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का एक साथ उल्लेख किसके अभिलेख में किया गया? तो ये रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख में किया गया है। नेक्स्ट है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? बृहद्रथ था, बृहद्रथ। नेक्स्ट है, मौर्य काल की किस पुस्तक में जहाज निर्माण व नाविक गतिविधियों का वर्णन है? तो ये किया गया था इंडिका में, और इंडिका लिखी किसने है? मेगास्थनीज ने। और ये किस काल से संबंधित है मेगास्थनीज? ये है मौर्य काल से संबंधित। नेक्स्ट है, सिमुक किस वंश का संस्थापक था? तो ये थे सातवाहन वंश के। सिमुक जो था वो सातवाहन वंश के संस्थापक थे, और सातवाहनों की जो राजधानी है वो अमरावती है, और सर्वश्रेष्ठ शासक जो है वो गौतमी पुत्र सातकर्णी। ठीक, आंध्र के सातवाहन राजाओं के सब राज, राजाओं की सबसे लंबी सूची मत्स्य पुराण में मिलती है। ठीक है, कुश, कुषाण शासक कनिष्क का राजाभिषेक कब हुआ था? तो ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है कि कनिष्क का जो राजाभिषेक वो कब हुआ? अठहत्तर ईस्वी। ठीक है, सब शक संवत प्रारंभ। कनिष्क का राजवैद्य कौन था? चरक। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, कनिष्क का राजवैद्य कौन है? चरक है। विक्रम संवत कब से, देखिए शक संवत अठहत्तर ईस्वी से, और जो विक्रमी संवत है वो सत्तावन ईसा पूर्व से। ठीक है, कनिष्क बौद्ध संप्रदाय का था। ठीक है, और बौद्ध संप्रदाय में भी महायान, ठीक है, महायान संप्रदाय से संबंधित है। कनिष्क को किस चीनी जनरल ने पराजित किया था? तो कनिष्क को जिसने पराजित किया था वो थे पान चाऊ। और भारतीयों के लिए जो रेशम मार्ग किसने शुरू किया था वो आपका कनिष्क ने ही शुरू किया था। नेक्स्ट है, बुद्ध का अंकन किसके सिक्कों पर हुआ है? तो ये हुआ है कनिष्क के सिक्कों पर। सर्वप्रथम सोने के सिक्के कुषाणों ने जारी किए थे। ठीक है, कुषाण मतलब कुषाण शासक ही था कनिष्क। नेक्स्ट है, भारतीय और यूनानी ग्रीक कला शैली के सम्मिश्रण को क्या कहते हैं? तो देखिए, भारतीय और यूनानी जो कला शैली है इनके मिश्रण को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं गांधार शैली। ठीक, शैलियां मैंने एक बार आपको बताई भी थी, मैं फिर से आपको बता दूं। जो आपकी नागर शैली है, ठीक है, जो उत्तर भारत के, ठीक है, उत्तर भारत, सॉरी, उत्तर भारत के जो मंदिरों की शैली है उत्तर भारत के, वो है आपकी नागर शैली। दक्षिण भारत के जो मंदिरों की शैली है वो आपकी है द्रविड़ शैली। और जो जिसमें दोनों का मिश्रण मिल जाए वो होती है वेसर शैली। ठीक है, तो इस तरीके से हो गया। और जो, और जो यहाँ पे कहा गया है भा, भारत और यूनान का मैं जो शैली है उसका मिश्रण, उसको कहते हैं गांधार शैली। ठीक है, योधे सिक्कों पर कार्तिकेय देवता का चित्रांकन मिलता है। योधे सिक्कों पर किसका चित्रांकन मिलता है, ये क्वेश्चन आता है। किस शासक को शक विजेता कहा जाता है? चंद्रगुप्त द्वितीय, मतलब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को शकों का विजेता कहा जाता है। गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा क्या थी? दीनार। और रजत मुद्रा क्या थी? रूपक। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अगर ना आता हो नोट कर लीजिए। हूणों का उन्मूलन किसने किया था? स्कंदगुप्त ने किया था। हूणों का उन्मूलन स्कंदगुप्त ने, और शकों का उन्मूलन चंद्रगुप्त द्वितीय ने। ठीक, दिल्ली की कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में बनाया गया था? तो ये बनाया गया था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, मतलब चंद्रगुप्त द्वितीय की स्मृति में बनाया गया था। नेक्स्ट है, भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को ही कहा जाता है और लिच्छवी दौहित्र के नाम से भी समुद्रगुप्त को ही जाना जाता है। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो ये की गई थी कुमारगुप्त के समय में, कुमारगुप्त के समय में। और नालंदा विश्वविद्यालय को जो नष्ट किसने किया था वो था बख्तियार खिलजी। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय को जिसने नष्ट किया था वो था बख्तियार खिलजी। गुप्त काल में भारत आने वाला प्रथम चीनी यात्री, गुप्त काल में भारत आने वाला चीनी यात्री फाह्यान था। गुप्तकालीन उत्तर भारतीय व्यापार किस पत्तन से होता था? तो यह है ताम्रलिप्ति। इलाहाबाद स्तंभ मतलब प्रयाग प्रशस्ति से समुद्रगुप्त के शासनकाल की जानकारी मिलती है। ठीक है, एक भी चीज छूटनी नहीं चाहिए। जब मैंने इतना बहुत मेहनत लगती है इस सब चीज़ों को लिखने में, मैंने पीडीएफ इसीलिए नहीं बनाई कि इसमें और ज़्यादा टाइम लगता, उतनी देर में मैं कोई और भी काम कर लूँगा। ठीक है, किस शासक ने चार अश्वमेघ यज्ञ किए थे? तो वो शासक था प्रवरसेन प्रथम, इसने चार अश्वमेघ यज्ञ किए थे। कायस्थ शब्द का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो कायस्थ शब्द का उल्लेख जो है वो मुद्रा राक्षस में मिलता है। नेक्स्ट है, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी नागभट्ट प्रथम ने। और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना दंतिदुर्ग ने की थी। सम्राट हर्षवर्धन ने दो बौद्ध सम्मेलनों का आयोजन कहाँ किया था? तो ये किया था कन्नौज तथा प्रयाग में। ठीक है, हर्षवर्धन ने कन्नौज तथा प्रयाग में इनका सम्मेलन का आयोजन किया था। हर्ष द्वारा लिखित जो तीन नाटक थे वो थे प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। ठीक है, और सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेसर से कहाँ रूपांतरित की थी? तो राजधानी कहाँ की थी? वो की थी कन्नौज में। और हर्षचरित नामक जो पुस्तक है वो किसने लिखी थी? बाणभट्ट ने। ठीक है, नेक्स्ट है, सम्राट हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर किसने पराजित किया था? तो सम्राट हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित करने वाला जो राजा था वो था पुलकेशन द्वितीय। ठीक, और हुएनसांग जो था वो हर्षवर्धन के शासनकाल में ही आया था। ठीक है, नेक्स्ट है, ब्लैक पैगोडा के नाम से किसे जाना जाता है? तो ब्लैक पैगोडा के नाम से कोणार्क का सूर्य मंदिर माना जाना जाता है और ये कहाँ स्थित है? उड़ीसा में। निर्माण किसने कराया था? नरसिंह देव देव वर्मन ने। ठीक, अंकोर अंकोर वाट का विष्णु मंदिर यह है कंबोडिया में और विरूपाक्ष का मंदिर है हम्पी मतलब कर्नाटक में। एलोरा गुफाओं महाराष्ट्र का निर्माण किन शासकों ने करवाया था? तो उत्तर है राष्ट्रकूट शासकों ने, और उसके अंदर जो प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण भी राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने कराया था। ठीक है, एलोरा गुफाओं में जो शिव मंदिर है, प्रसिद्ध शिव मंदिर है, उसका जो निर्माण है वो कराया था राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने। नेक्स्ट है, त्रिमूर्ति के नाम से विख्यात गुफा है एलिफेंटा। सौ से अधिक बौद्ध गुफाएं हैं कन्हेरी जो कि है महाराष्ट्र में। पशुपतिनाथ मंदिर है काठमांडू नेपाल में। ठीक है, नेक्स्ट है, पंचतंत्र मूल रूप से किसके द्वारा लिखी गई थी? तो यह है आंसर होगा विष्णु शर्मा के द्वारा मूल रूप से लिखी गई थी। और सबसे सबसे ज्यादा कोई अनुवादित कोई बुक है तो वो है पंचतंत्र। ठीक है, ये पंद्रह भारतीय भाषाओं और चालीस विदेशी भाषाओं में इसका अनुवाद किया गया, मतलब ट्रांसलेशन किया गया है। पंचतंत्र का फारसी जो अनुवाद है उसको अन, अनवार सुहैली शीर्षक से लिखा गया। अनवार सुहैली किसको कहा गया? यह पंचतंत्र का ही फारसी अनुवाद है, अनवार सुहैली। नेक्स्ट है, कश्मीर में हिंदू राज्य का इतिहास किस ग्रंथ से पता चलता है? तो यह है राज तरंगड़ी जो कि कल्हण द्वारा लिखी गई, कल्हण के द्वारा लिखी गई है, यह है राज तरंगड़ी। इसमें आठ तरंग होते हैं। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है। मिलिंद पन्हो नामक राजा मिलिंद तथा किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो ये है नागसेन के, ठीक है। राजा मिलिंद और नागसेन जो है बौद्ध भिक्षु थे, उनके बीच जो संवाद हुआ था उसी को कहा जाता है मिलिंद पन्हो। मिलिंद पन्हो किस भाषा का ग्रंथ है? तो यह है पाली भाषा का। नेक्स्ट है अष्टाध्यायी के रचयिता पाणिनि, ठीक है। चौरासी में मैंने कई सारी चीजें यहाँ पे कर दी हैं, ये भी सारी इंपॉर्टेंट है। अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं पाणिनि। सौंदरानंद किसने लिखी? अश्वघोष ने। पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई ने। दस कुमार चरित ये है लिखी है दंडी ने, ठीक है। और कालिदास के तो बहुत हैं, सारे पूछे जाते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम, कुमार संभवम, मालविकाग्निमित्रम, रघुवंशम और विक्रमोर्वशीयम, ठीक है, विक्रमोर्वशीयम, ठीक है, ये है कालिदास के। गणित की पुस्तक लीलावती के लेखक कौन है? तो लीलावती जो लेखक है इसके हैं भास्कराचार्य, ठीक है। और ये गणित की पुस्तक है लीलावती, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा, नाम है लीलावती लेकिन है गणित की पुस्तक। आर्यभट्ट, आर्यभट्ट की जो दो हैं वो हैं, एक है ब्रह्म सिद्धांत और दूसरा है आर्यभट्टियम, ठीक है। भास की जो है वो है स्वप्न वासव दत्ता और भारवी के किरातार्जुनीयम, ठीक है। ये सारी बुक्स आपको पता होनी चाहिए ये किसने लिखी है। नेक्स्ट है गीत गोविंद के रचयिता जयदेव किसकी सभा को सुशोभित करते थे? इसमें देखिए दो क्वेश्चन बन गए, एक तो पूछा गया गीत गोविंद के जो रचयिता है वो है जयदेव, और इन्होंने किसकी सभा को अलंकृत किया है वो लक्ष्मण सेन की उनकी, ठीक है। तो जयदेव ने किसकी रचना की है? गीत गोविंद की, और ये किसकी सभा को सुशोभित करते थे? तो लक्ष्मण सेन की। नेक्स्ट है महाभाष्य के लेखक कौन थे? तो महाभाष्य के लेखक है पतंजलि, और ये पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे, ठीक है, पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित। नेक्स्ट है गंगई कोंड चोलपुरम के मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो ये कराया था राजेंद्र चोल ने। नेक्स्ट है बंगाल की खाड़ी को चोल झील का स्वरूप प्रदान करने वाला शासक कौन था? तो ये था राजेंद्र प्रथम, नौसैनिक शक्ति के विस्तार से। नेक्स्ट है चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? तो चालुक्य वंश का जो सबसे महान शासक था वो था पुलकेशिन द्वितीय। नेक्स्ट है महाबली के रथ, महाबलीपुरम के रथ स्मारकों का निर्माण किसने करवाया था? तो वो करवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने। नेक्स्ट है तमिल रामायणम अथवा रामावतारम का लेखक कौन है? तो उनके जो लेखक हैं वह कम्बन। नेक्स्ट है दक्षिण भारत का प्रसिद्ध तक्कोलम का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ये है चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य में किया गया था। नेक्स्ट है श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता किस चोल राजा ने प्रदान की थी और सिंघल के राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? तो ये थे कुलोतुंग प्रथम। नेक्स्ट है प्राचीन नगर तक्षशिला किन दो नदियों के मध्य स्थित था? तो यह है सिंधु तथा झेलम के मध्य में आप जो तक्षशिला है वो स्थित था। नेक्स्ट है बोरोबुदुर का प्रख्यात स्तूप कहाँ स्थित है? तो ये इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? तो ये तेरहवें शिलालेख में इसका वर्णन मिलता है, कलिंग युद्ध की विजय और क्षत्रियों का वर्णन। नेक्स्ट है मौर्य साम्राज्य में रज्जुक जो है वो भूमि मापक अधिकारी को कहा जाता है। नेक्स्ट है नवदा टोली का उत्खनन किसने किया था? तो नवदा टोली का किया था एच डी संकालिया ने। और नवदा टोली वर्तमान में है कहाँ? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, जैन संप्रदाय के विभाजन के पश्चात भद्रबाहु के अनुयायी क्या कहलाए? तो भद्रबाहु के अनुयायी क्या कहलाए? दिगंबर। और स्थूलभद्र के अनुयायी श्वेतांबर कहलाए। ठीक है, किस उपनिषद में सर्वप्रथम देवकी पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? तो इसका उत्तर है छंदोग्य उपनिषद। ठीक है, इस तरीके से मेरे हिसाब से तो एक भी क्वेश्चन शायद ही कुछ ऐसा छूटा हो जो आपका प्राचीन भारत के इतिहास में कोई क्वेश्चन आपका छूट रहा हो इन बुक से। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लगभग सारे इसमें करवा दिए गए हैं। अब इसके बाद मिडिवल का भी करवाऊंगा और जो मैंने सात बताई हैं उनका करवा दूंगा। और उसके बाद मैंने टॉप हंड्रेड के लिए भी मैं अभी से जो एमसीक्यू की लोग बात करते हैं उनके लिए भी चीज़ें स्टार्ट कर दी हैं। और जैसे ही ये कंप्लीट होगा उसके बाद मैं लास्ट में अगर हो पाएगा तो पहली बात तो हो जाएगा जहाँ तक, लेकिन मैं वादा नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, चीज़ें तभी मैं बोलूँगा जब मैं उसको करवा पाऊंगा। ठीक है, वैसे पूरी कोशिश है कि आपके पेपर से पहले टॉप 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 हंड्रेड के जो एमसीक्यू है वो भी करवा दिए जाए, और कोशिश रहेगी उसमें और अलग से क्वेश्चन होने चाहिए जिससे आपके सभी क्वेश्चन एक तरीके से कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो ये आज की पहली वीडियो थी, ये आपको कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।